क्या हाल चाल है मेरे प्यारे बच्चों? बढ़िया है ना सब कुछ? देखो, अगर आपको गणित में सौ नंबर के पेपर में से सत्तर नंबर के आसपास या उससे ऊपर आपको सिक्योर करना है, कितना भी आप कमज़ोर हों, कितना भी आप वीक हों, अगर आपने मेरा सोलह घंटे वाला वीडियो कोर्स ले लिया तो उसमें आपको लगभग आपके एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन आते हैं उसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन मैच करेंगे। कुछ तो एकदम एग्जैक्ट मैच करेगा और कुछ उसके जैसा दूसरा रहेगा उसी के आधार पर। तो फीस भी मैंने बहुत कम रखा है और आज संडे है। ऑफ़र के तौर पर मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक पेमेंट का लिंक दे दे रहा हूँ। ऑफ़र कितना है? डेली तो दो सौ रुपये फीस रहती है, लेकिन आज शाम तक, रात तक अगर आप उस लिंक के थ्रू बाई करते हैं तो ऑलरेडी जब लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दिख जाएगा कितना पेमेंट करना है, ठीक है? तो डिस्काउंट है, लेकिन कितना है ये जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको दिख जाएगा, ठीक है ना? तो पेमेंट लिंक नीचे दे दे रहा हूँ, पेमेंट करके मुझे कॉल करिए, कोर्स तुरंत आपको मिल जाएगा, ठीक है ना? तो शुरुआत करते हैं आज के सवाल का। सूचना थी ऑफर वाली तो मैंने दे दिया, ठीक है? सवाल तो हो जाए कम से कम। चलो देखो, सवाल आपके सामने है, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ना? और इसको कैसे करना है, सबसे पहले इसे देखकर कुछ आपको महसूस होना चाहिए। कैसे महसूस होगा? इसे देखने से पता चल रहा है ना, d two y upon d x square लिखा है। इसका मतलब कि दो बार डिफरेंशिएशन हुआ है, दो बार अवकलन हुआ है। तो हम क्या करेंगे, धड़ाधड़ दो बार अवकलन कर देंगे, उसके बाद सोचेंगे कि ये आएगा कैसे, ठीक है। चलिए पहले तो इसको यहाँ तक देख के यहाँ लिख लीजिए। अभी मैंने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक देख के लिखा, समीकरण नंबर एक बना दिया। अब मैं क्या करूँगा, दोनों पक्षों का डिफरेंशिएशन करूँगा, अवकलन करूँगा। ए कास एक्स, ए तो ऐसे रह जाएगा, कास का अवकलन माइनस में साइन एक्स होता है, प्लस बी साइन एक्स, तो बी ऐसे रहेगा, साइन का अवकलन क्या होता है, कास एक्स। अब ये समीकरण नंबर दो बना दो, फिर दोबारा अवकलन करो। क्यों दोबारा करेंगे? क्योंकि ये बताता है कि इसको कम से कम दो बार अवकलन करना ही है, समझे? तो चलो देख लो, D two y upon d x square बराबर माइनस तो रहेगा, ए भी रहेगा, साइन का अवकलन क्या होता है कास एक्स, बी ऐसे ही रहेगा, कास का अवकलन क्या होता है माइनस में साइन एक्स, तो माइनस में साइन एक्स ऐसे। अब क्या करेंगे, प्लस माइनस के गुणा क्या होता है माइनस, चाहे रहने दो सीधे, यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, कॉमन ले लो, d two y upon d x square बराबर यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, माइनस कॉमन लेंगे तो बचेगा आपका a cos x plus b sine x. अब आप जरा ध्यान से देखो, कोष्टक के अंदर जो बंद है ना वो तो y का वैल्यू है, कोष्टक के अंदर जो बंद है वो क्या है, समीकरण नंबर एक में देखो इतने का मान क्या y, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे अगली लाइन में y लिखेंगे, d two y upon d x square बराबर माइनस में y, ये माइनस और ये क्या है आपका y है, तो माइनस वाई बाएं पक्ष में आएगा प्लस वाई होगा, तो d two y upon d x square plus y बराबर जीरो, माइनस वाई बाएं पक्ष में आ गया तो हो गया प्लस वाई बराबर जीरो, यही तो लाना था, देखिए आ गया ना। तो चार मिनट में आपने सीख लिया ये सवाल। स्क्रीनशॉट ले लो, नोट नहीं करना पड़ेगा, ले लो, ले लिया, काफ़ी अच्छा सवाल था। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं, थैंक यू।